YM news and Yojana Haryana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आशा भी कामना करता हूं आप सभी भाई बहन ठीक होंगे, बेहतर होंगे। हरियाणा सरकार धमाका और हरियाणा सरकार BPL राशन कार्ड का झटका जो है लगा है। अप्रैल माह में आपको राशन नहीं मिलेगा, लेकिन यही सरकार ने एक और बम्पर धमाकेदार आदेश चंडीगढ़ से जारी कर दिए हैं। जो आपको झटका लगा है वो झटका कम किया गया है। तो साथियों विस्तार से चर्चा करेंगे, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। और आज की जो ये प्रिंट मीडिया है इसने बहुत बड़े उससे इसे प्रकाशित किया है। आ, हरियाणा फैमिली आईडी हो, haryana bpl ration card हो, हरियाणा में केंद्र सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, हरियाणा में केंद्र का कुछ भी ऐसा हो जिसका लेना देना आपसे हो, जो आपके काम की खबर हो, भाइयों बहनों सबसे पहले देता हूं, सटीक देता हूं, विश्वसनीय देता हूं। जो मेरे साथ जुड़ा है वो ये नहीं कह सकता कि मुझे नहीं पता चला कब सरकार की योजना आई और कब निकल गई। भाई तू या तो मेरे साथ जुड़ा ही नहीं है या देखता ही नहीं है। मैं तो कुछ नहीं छोड़ता, कुछ भी, चाहे योजना हो चाहे कुछ भी। देख लो भाई, यो जो है आज धमाका हुआ है, मंडियों में लगी गाड़ियां और लेबर, डिपो तक नहीं पहुंचा अनाज, अप्रैल में गरीबों को नहीं मिलेगा राशन। तो दोस्तों ये जो राशन है अप्रैल में नहीं मिल रहा है क्योंकि गेहूं की कटाई हुई है और गेहूं बड़ी मात्रा में मंडियों में आया है। जब मंडियों में गेहूं आया, जो लेबर है, जो वो है आड़ती है, वो सभी गेहूं खरीद में अभी लग रहे हैं, तो इस वजह से मंडियों से उठान नहीं हो पाया है। डिपो तक आज 28 अप्रैल हो चुकी है, इस अप्रैल में दो दिन बाकी अभी तक तो गांव में डिपोज पर राशन भी प्रदेश सरकार और खाद्य आपूर्ति विभाग द्वारा नहीं पहुंचाया गया है। तो अप्रैल का राशन आपको कब तक मिलेगा, यह भी चंडीगढ़ से धमाकेदार आदेश सरकार ने जारी कर दिए हैं। दोस्तों अप्रैल का महीना बीतने को है, लेकिन अभी तक सरकारी राशन डिपो पर गेहूं का स्टॉक नहीं पहुंचा है। वजह है कि फसल की सरकारी खरीद की वजह से मंडी गोदामों तक अनाज पहुंचाने में ही लेबर और गाड़ियां लगी हैं, जबकि गोदामों से राशन डिपो तक गेहूं का स्टाफ पहुंचाना, स्टॉक पहुंचाने के लिए लेबर और गाड़ियों का प्रबंध नहीं हो पा रहा है। जो लेबर है, जो गाड़ियां हैं, वो मंडी से गोदामों में माल पहुंचा रही हैं। अब जो लेबर और वो जो गाड़ी वहां बिजी हो गई, अब वही लेबर और वही गाड़ी जो पहुंचाती है गांव-गांव ये जो राशन डिपो पर राशन, अब इस वजह से जो है वो वहां बिजी है, तो आपका राशन पहुंच नहीं पा रहा है। जो पूरा का पूरा यहाँ डाटा इन्होंने दे रखा है। अब सरकार ने इसमें चंडीगढ़ से धमाकेदार आदेश ये किए हैं, यहाँ पर अधिकारी के बयान देख सकते हैं। सरकारी राशन डिपो पर अभी तक राशन नहीं पहुंचा है, ये स्थिति पूरे प्रदेश में बनी है। दिक्कत गोदामों से राशन डिपो तक गेहूं का स्टॉक पहुंचने के लिए लेबर और ढुलाई वाहनों की है। डिपो पर पुराना गेहूं का स्टॉक पहुंचाया जाना है, जबकि गोदामों में खरीद का नया स्टॉक लग रहा है। तो भाई डिपो पर तो पुराना माल पहुंचाना है इनको और नया स्टॉक करना है गोदामों में। 30 अप्रैल तक डिपो पर गेहूं पहुंचना आरंभ होगा। तो भाई 30 अप्रैल से यानी परसों से गेहूं पहुंचना शुरू ही होगा। तो इसे वितरण करने के लिए यहाँ आगे दिया, इसे वितरण बांटने के लिए कम से कम 10 दिन का समय दिया जाएगा। तो आपको 10 मई तक, ज्यादा लेट नहीं कर रहे हैं, 10 मई तक आपको जो है राशन बांट दिया जाएगा अप्रैल महीने का। और मई का आपको मई में ही मिल जाएगा, मई का आपको 20 मई से 30 मई के बीच मिल जाएगा साथियों। तो भाई अब जो है 30 अप्रैल से राशन डिपो पर पहुंचना शुरू होगा, गेहूं डिपो पर पहुंचना शुरू होगा। 30 अप्रैल के बाद 1 2 3, 3 दिन और इसमें लगेंगे, क्योंकि मशीनों में माल भी आएगा, उसको चढ़ने के बाद ही डिपो धारक जो है, जो आपका डिपो वितरण करता है, जो आपका राशन बांटता है, वो आपका राशन बांटना शुरू करेगा। तो आप ये मान के चलो कम से भी कम 5 से 6 मई से आपका राशन का वितरण शुरू होगा, क्योंकि ऐसा तो है नहीं भाई राशन डिपो पर गाड़ी आई और अनाज उतरा और तुरंत उसने बांटना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं होता। क्योंकि जब राशन उतरता है उसके बाद बिल आते हैं, वो बिल जो है ब्लॉक लेकर डिपो धारक पहुंचता है और फिर डिपो धारक जो वहां ऑपरेटर बैठे होते हैं वो उसकी मशीन में वो माल चढ़ाते हैं। उसके बाद मशीन में माल चढ़ने के बाद डिपो धारक उसका जो है माल का वितरण करता है, गेहूं बांटता है, अनाज बांटता है। और जहां ये 5 जिलों में तो आपका जो है आटा आता है, 17 जिलों में गेहूं का वितरण किया जाता है। तो दोस्तों ये पूरे प्रदेश का यही हाल है। प्रदेश में गरीब परिवारों की स्थिति, इससे जो है गरीब परिवारों का जो है वो हालत बुरी हो जाती है, क्योंकि गरीब परिवार का स्टॉक उतना ही होता है जो महीने चल जाता है। तो भाई अब 10-5 दिन का जुगाड़, कोई उधार देता नहीं है, अब जमाना ऐसा आ गया पैसे मांगते हैं पहले, अब उसकी हालत वैसे खराब है। तो दोस्तों मैं तो ये कहता हूँ सरकार इसे जल्द से जल्द वितरण करे। तो फिलहाल के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।